हाँ गाइस, सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आप सब? इस वीडियो के अंदर बहुत महत्वपूर्ण बात डिस्कस करने वाले कि भैया प्रैक्टिकल सब्जेक्ट को कैसे हैंडल करना है, कैसे पढ़ना है to ensure the best marks in that. जैसे हम ca इंटर के अंदर आ जाते हैं, ca इंटर के अंदर सब्जेक्ट्स को दो कैटेगरी में मेनली डिवाइड किया जाता है। एक तो हो गया जी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, हो गया थियरी सब्जेक्ट। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का हमारा मेन ये मतलब है जहां पर भैया कैलकुलेटर की आवश्यकता पड़ती है, कैलकुलेशंस करनी पड़ती हैं, जैसे कि accounts हो गया, cost हो गया, एडवांस अकाउंट और fm eco. वहीं थियरी सब्जेक्ट से हमारा मतलब है कि जहां पर मेनली <coughs> आपको प्रोविजंस याद रखने पड़ते हैं, जहां पर थियरी है, कैलकुलेटर का काम नहीं है ज्यादा, जैसे कि लॉ हो गया, ऑडिट हो गया, ईएसएसएम हो गया, काफी हद तक टैक्स हो गया। टैक्स हालांकि mix of practical and theory है। हम ये भी जानते हैं कि भैया किसी भी स्टूडेंट का जब रैंक आता है या फिर जब आप पास होते हैं, चाहे सिंगल ग्रुप में या बहुत ग्रुप्स में, तो काफी बड़ा एक कंट्रीब्यूशन जो रहता है वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का रहता है। क्योंकि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट पर अगर अगर आपकी पकड़ अच्छी है तो आप जितना चाहें उतना स्कोर कर सकते हैं। अब भाई जब इसमें इतना हमें वो चीज है जो मिल सकती है, मतलब इतना ज्यादा फल इस प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के अंदर है, तो भैया हम उसको रीप क्यों ना करें। और रीप तभी होगा अगर हम एक बेस्ट स्ट्रेटेजी से आगे बढ़ेंगे उस सब्जेक्ट के जो है चुनौती को अंडरस्टैंड करने के लिए, उसको एक्सेप्ट करने के लिए, और अच्छे से उसे मार्क्स तभी हमारे आ पाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर यही डिस्कस करने वाले कि कैसे हमें इंश्योर करना है। और आप बात करें CA Rahul Garg से, जिसको कहा जाता है master of practical subjects in the country. तो आइए जरा बातचीत लिख कर की जाए। जब भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की बात की जाती है तो मैं हमेशा ये कहता हूं कि किसी भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में, इन एनी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, कोई भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हो जाए, आपको मेनली दो चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। One is the concept and the other is practice. दोनों ही एक दूसरे को सप्लीमेंट करते हैं। अगर इन दोनों में से एक भी चीज हमारी कम रह गई, अगर इन दोनों में से एक भी चीज हमारी कम रह गई तो हम सीधा डाउनफॉल की कैटेगरी में आ सकते हैं, even in the practical subject. क्या मतलब है क्या इसका? प्रैक्टिस में concept, question, what is this thing sir, बताते हैं आपको डिटेल में। और साथ ही साथ इस वीडियो के अंदर आपको अपना पढ़ाने का तरीका भी बताऊंगा और ये बताएंगे कि भारत भर में हमें सबसे ज्यादा पसंद क्यों किया जाता है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के अंदर। जितने भी लेटेस्ट रैंक्स आए हैं पिछले दो तीन अटेम्प्ट में, बच्चा जो भी हमारा रहा है उसने कम से कम से दो या तीन सब्जेक्ट जो है डेफिनेटली पढ़े हैं। क्यों? और उन सब्जेक्ट्स ने उसका बहुत बड़ा रोल जो है प्ले किया रैंक लाने में। जैसे कि मुझे याद आता है सितंबर 2021 के जब रिजल्ट आए थे उसमें ऑल इंडिया रैंक अभिनव बेरोलिया, उस बच्चे ने हमारा लिया था तीन subject, cost accounting, advance accounting and fm eco. मैंने बच्चे से पूछा आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, मैंने कहा बेटा तूने यार accounts क्यों नहीं पढ़ा हमसे, अगर तीन सब्जेक्ट तुझे अच्छे लगे तो accounts क्यों नहीं? सिंपल रीजन, जैसे कि आप बच्चों को भी कहा गया होगा rahul sir का ना कॉस्टिंग तो जरूर ले लियो, accounts का देख लियो। तो वो कहता सर मुझे ऐसा कहा गया कि accounts मत ले, accounts किसी और का ले ले। तो कहता मैंने ले लिया, लेकिन जब आपसे cost पढ़ा तो आपका पढ़ाने का जो तरीका है वो मुझे पता चला कि भाई इससे बढ़िया तरीका नहीं हो सकता। सर कह रहे मैंने आंख बंद करके एडवांस अकाउंट और fm eco भी खरीद लिया, और तीनों सब्जेक्ट में जहां तक मुझे याद है उस बच्चे के 85 प्लस मार्क्स आए थे, which contributed a lot to get him all India rank 9। Abhinav, we are proud of you पुत्र। आइए जी आगे बढ़ते हैं।
कॉन्सेप्ट एंड क्वेश्चन, जब भी किसी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल cost अकाउंटिंग की करता हूं। cost अकाउंटिंग का मतलब क्या है? अकाउंट से आप पहले से रूबरू हैं, हम जानते हैं कि ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर जो है आपको प्रॉपर accounts मेंटेन करने होते हैं as a under the finance department. जितना ही पैसे का आवागमन है, everything has to be recorded. Accounts is mainly about recording, whereas जब हम cost अकाउंटिंग की बात करते हैं, कॉस्टिंग का व्यू पॉइंट एंटायरली डिफरेंट है from the subject accounts. Cost subject, जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि ये बात कर रहा है cost की, खर्चे की। अपने माइंड में किसी भी बिजनेसमैन का एग्जांपल है, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि जी सर मेरे को संतरे का जूस पीने का मन कर गया, <coughs> तो एक पर्सन ने रेडी लगाई हुई है जी, रेडी रेडी पर वो एक मशीन है, संतरे रखे हैं और आपको जूस बना कर दे रहा है। उसने बोला, आपने बोला भैया कि जूस कितने का दिया, बोला पचास रुपए गिलास। अब सवाल उठा वो सेलिंग प्राइस उसका पचास रुपए गिलास हो गया, तो उसमें cost किस किस चीज की लगी? तो संतरे के जूस वाले ने भी जो पचास रुपए फिक्स किया, हाउ, क्या वो उसे दस रुपए का बेच नहीं सकता? क्या वो सौ का नहीं बेच सकता? वाई फिफ्टी ओनली? बिकॉज उसने अपने माइंड में कैलकुलेट किया कि मेरे रोज की cost कितनी बढ़ती है। जो उसने मशीन लिया, मशीन की एक हैवी cost इनकर की, जिसको वो ऑब्वियसली डेली में अर्न करेगा by the way of depreciation. जो डेप्रिसिएशन का खर्चा है वो अपने कस्टमर से रिटर्न में लेगा धीरे धीरे। जो मेन हो गया जी रॉ मटेरियल ऑरेंज, वो उसका अंदर जा रहा है। हो सकता है अगर उसकी रेट थोड़ी सी बड़ी होगी, उसने एक छोटा हेल्पर भी रख लिया अपने साथ, उस हेल्पर की सैलरी भी दे रहे हैं। उसका जो रेडी है उसके टायर में कभी प्रॉब्लम हो जाती है, पंचर हो गया तो उसका खर्चा भी है। तो ये सारी चीजें मिलाकर उसको लगा कि भैया मेरी जो cost है वो इतनी बढ़ती है, लेट से थर्टी फाइव रुपए के आसपास, तो मैं पचास रुपए का संतरे का ग्लास का जूस जो है बेचूंगा और बाकी पंद्रह रुपए मुनाफा कमाऊंगा। थोड़े से बड़े लेवल पे आपके घर के आसपास काफी सारी शॉप्स हैं जहां पर राशन वगैरह की शॉप है, तो उन लोगों ने क्या किया, सामान खरीद कर रख लिया और जैसे ही कस्टमर आते हैं रिटेल प्राइस पर बेच देते हैं। उनकी cost क्या है, उस शॉप को अगर उन्होंने रेंट पर लिया हो तो रेंट हो गया, अगर उन्होंने खरीदा हुआ है तो वो उसकी डेप्रिसिएशन आएगी। उसके अलावा वर्कर रखे हैं, वर्कर की सैलरी होगी, दुकान है भैया तो दुकान में चॉकलेट्स वगैरह भी रखी होंगी, फ्रिज रखा होगा, कोल्ड ड्रिंक है तो उस फ्रिज की जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर है वो भी होगी, दुकान के अंदर पंखा एसी चलता होगा उसकी cost हो गई। तो इन सभी cost को मिलाकर उसका भी एक पर्टिकुलर <coughs> सर्विस की cost बनती है, उसकी भी एक cost बन जाती है जिसको उसने रिकवर करने अपने प्रोडक्ट को बेचकर, और बाकी बचता है प्रॉफिट। cost अकाउंटिंग यानी कि it is not only about the recording but also about taking the decisions कि मुझे एमआरपी कितना रखना है, मेरी cost किस तरह से मेजर होगी। तो ये वाली सारी चीजें cost के अंदर पढ़ी जाती हैं। जब हम कोई भी सब्जेक्ट करते हैं, मेरा पढ़ाने का स्टाइल क्या है, मैं accounts पढ़ाऊं, cost अकाउंटिंग पढ़ाऊं, एडवांस अकाउंट या fm eco, चारों में से किसी का भी डेमो आप देख सकते हैं, डेमो सारे हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। सबसे पहला और महत्वपूर्ण काम होता है कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट कैसे आता है, मेरा पढ़ाने का तरीका क्या है कि कोई भी जो सब्जेक्ट है सबसे पहले उस सब्जेक्ट के अंदर हम जाते हैं चैप्टर पर। लेट से चैप्टर वन में आ गए, इस चैप्टर को let say if this is the this chapter, मान लीजिए इतना बड़ा चैप्टर है ये, मैं क्या करता हूं इस चैप्टर को ऐसे तोड़ देता हूं, चैप्टर को डिस्ट्रीब्यूट करता हूं। तो ये कला सिर्फ पूरे भारत में आज की डेट में हम करते हैं, जिसके कारण पूरे भारत भर के बच्चे हमें सराहते हैं। तो मैंने पूरे चैप्टर को डिवाइड कर दिया काफी सारे पार्ट्स में। सर आप कैसे डिसाइड करते हो? बेटा वो एक्सपीरियंस के बेस पर हमने हर चैप्टर का डिसीजन ले लिया कि इसको पढ़ाने का ये best तरीका हो गया।
हर चैप्टर के अंदर कॉन्सेप्ट आ गए। लेट्स से इसके अंदर मैंने 20 कॉन्सेप्ट बना दिए। फॉर एग्जांपल 20 कॉन्सेप्ट्स मैंने पूरे चैप्टर को डिवाइड कर दिए। ये मेहनत हर क्लास से पहले मैं करके आता हूं। जब मैं आपको पढ़ाऊंगा सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा, मैं सबसे पहले आपके सामने हेडिंग लिखूंगा कॉन्सेप्ट वन। कॉन्सेप्ट वन, कॉन्सेप्ट वन के सामने उसका नाम लिखा जाएगा। कॉन्सेप्ट वन के सामने उसका नाम आ गया। उसके बाद मैं क्या करूंगा, उस कॉन्सेप्ट के बारे में डिटेल में आपको बताऊंगा, रियल लाइफ से जोड़ूंगा, थियोरेटिकली हमारे सब्जेक्ट से कैसे एसोसिएटेड है वो सब चीजें बताई जाएंगी। इस कॉन्सेप्ट के बारे में पहले क्या करूंगा, बताऊंगा, फिर क्या करूंगा, लिखवाऊंगा। बताना, बताने से खाली नहीं होगा, आज बताया कल को भूल जाओगे, लिखवाना जरूरी है, फिर मैं उसे आपको लिखवाऊंगा। कॉन्सेप्ट बता दिया, कॉन्सेप्ट लिख लिया, ये सारा। इसके बाद इस कॉन्सेप्ट से संबंधित हमारी किताब के अंदर कौन से क्वेश्चन, और जैसी किताब की बात आई तो किताब का नाम लिखना आवश्यक हो गया, क्लास पजल। जैसे ही क्वेश्चन की बात है, क्लास पजल का नाम मतलब है ऐसे क्वेश्चन जो कि हम क्लास के अंदर सॉल्व करने वाले हैं। मैं आपको इस कॉन्सेप्ट से संबंधित क्लास पजल में कितने क्वेश्चन हैं, फॉर एग्जाम्पल इससे संबंधित क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर थे, तो मैं ये चार क्वेश्चन आपको क्लास के अंदर करवाऊंगा। मेरा कराने का तरीका ऐसे, मैं जानता हूं आज के बहुत सारे बच्चे मुझे बताते हैं कि सर कहने को नाम बहुत बड़े, फाइनल के टीचर भी हैं, लेकिन क्या करते हैं क्लास में पीडीएफ दिखा देते हैं, कहते हैं ये देख लो हो गया। यार प्रैक्टिकल सब्जेक्ट किस वर्ड से बने? प्रैक्टिस से। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे भैया, करोगे क्या एग्जाम में? मेहनत करनी होगी। और सैडली मुझे कहना पड़ रहा है, बहुत सारे ऐसे टीचर जो मेहनत नहीं करना चाहते, मेहनत नहीं करना चाहते। मैं भी तो दिखा सकता हूं पीडीएफ से, नहीं दिखाता। पूछ लेना किसी भी स्टूडेंट से, Rahul Garg के किसी स्टूडेंट से पूछ लेना कि सर मेहनत करते हैं कि नहीं करते। चारों क्वेश्चन क्लास के अंदर सॉल्व होंगे। सॉल्व करते समय पहले सारे क्वेश्चन लिखकर सॉल्व होंगे, प्रॉपर फॉर्मेट बनाया जाएगा, वो फॉर्मेट जो कि आईसी चेक करेगा। मेरी क्लास में रफ वर्क जैसी कोई चीज नहीं होती। इससे संबंधित जितने भी अजम्पशंस हैं, एक एक अजम्पशन को हम लिखते हैं। इससे संबंधित जितने भी वर्किंग नोट्स हैं सारे के सारे बनाए जाते हैं। इससे संबंधित अगर कोई कैलकुलेटर पर शॉर्ट ट्रिक है वो सारी बताई जाती हैं, क्योंकि एग्जाम में जब तीन घंटे का समय आपको मिलेगा, अगर आपकी अपने कैलकुलेटर के ऊपर पकड़ नहीं है तो आप पूरा पेपर नहीं कर पाओगे। So this becomes very important. वापस बता दूं क्या हुआ, चैप्टर लिखा, चैप्टर के अंदर कॉन्सेप्ट वन आ गया, कॉन्सेप्ट वन लिखा, हेडिंग, उसके बारे में बताया और लिखवाया, फिर उससे संबंधित क्लास पजल के क्वेश्चन कर लिए। यानी कि अगर मेरी किसी किताब के अंदर 50 क्वेश्चन है तो आपको ये पता रहेगा उस 50 में से कौन से क्वेश्चन किस कॉन्सेप्ट से बिलोंग करते हैं, जो कि बाकी जगह मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद आती है जी हमारी सबसे यूनिक चीज है, that is the home puzzle. Home puzzle का कॉन्सेप्ट पूरे भारत भर का बच्चा इतना लाइक करता है, मैं क्या बताऊं, और लाइक करे भी क्यों ना। हालांकि एक्सेप्शन है, जो बच्चे मेहनत नहीं करना चाहते वो लाइक नहीं करते, वो कहते हैं ये क्या है यार, ये क्या है यार। बचपन में जब हम छोटे थे छोटे मतलब बचपन का मतलब मेरा टेंथ ट्वेल्थ तक हो गया। जब स्कूल में पढ़ते थे, सोशल स्टडी हो गया, साइंस हो गया, फिर भी सबसे ज्यादा फोकस ना एक सब्जेक्ट के ऊपर रहता जिसका नाम था मैथमेटिक्स, क्योंकि उस सब्जेक्ट के अंदर पावर थी सौ में से सौ लाने की, और वो इकलौता सब्जेक्ट होता था जिसका होमवर्क भी मिल जाता था बहुत बार, और हमें होमवर्क करके लेके जाना पड़ता था, चेक भी होता था। यही तो है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का मतलब क्या है भैया, मैथमेटिक्स भी तो प्रैक्टिकल था, सोशल स्टडी को प्रैक्टिकल थोड़ी कह दोगे, उसमें कोई सॉल्व थोड़ी करना था। सिमिलरली यहाँ पर यह है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट। मैंने कहा जब तक आप अपने हाथ से लिखकर क्वेश्चन नहीं करोगे ना तब तक काम नहीं बनने वाला। हमने अपने ऊपर ये जिम्मा लिया कि हम इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं और हमने किताब बनाई होम पजल। जब से इंडस्ट्री में है तब से हमने होम पजल नाम की किताब बनाई हर सब्जेक्ट के लिए, अपने चारों सब्जेक्ट्स के लिए, प्रैक्टिकल के लिए। हर चैप्टर के जो क्वेश्चंस क्लास में सॉल्व होंगे क्लास पजल में, जो क्वेश्चन होमवर्क में सॉल्व करने हैं वो होम पजल के अंदर है। जैसे ही हमारा कॉन्सेप्ट वन खत्म हो गया, चार क्वेश्चन हो गए, मैं इमीडिएटली आपको क्या करूंगा क्लास में बताऊंगा कि इस कॉन्सेप्ट वन के आपने लेट से होम पजल का क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री कर लाना। मैंने ये साथ में आपको बता दिया, इसका मतलब है ये वो क्वेश्चन है जो आप होमवर्क में करेंगे। सर होमवर्क में करेंगे तो फिर ये चेक कैसे होंगे, चेक तो नहीं होंगे। बस यही तो दिक्कत है, यही तो दिक्कत है। पूरी इंडस्ट्री में कोई होमवर्क नहीं देता, कोई भी टीचर होगा, अगर किसी ने दे भी दिया बाय चांस, कोई ये नहीं बताएगा इस कॉन्सेप्ट से वन टू थ्री कर लेना। मैं कह रहा हूं रेयर केस, अगर किसी ने ये भी बता दिया, आपको होमवर्क के सॉल्यूशन की किताब दे दी जाएगी कि बेटा इसमें से देख लेना। और हम भारतीय जानते हैं अगर हमारे सामने सॉल्यूशन हो तो हम करना नहीं चाहते। बस यही फर्क है मुझ में और बाकी सब में। मैं किसी भी क्वेश्चन के सॉल्यूशन नहीं दूंगा आपको। होम पजल की सिर्फ क्वेश्चन की किताब है, सॉल्यूशन की किताब नहीं होती। आप जब ये होगी लेक्चर वन की बात, फॉर एग्जाम्पल, जैसे ही आप लेक्चर नंबर टू में आएंगे, जैसे ही आप लेक्चर नंबर टू में आएंगे, सबसे पहले आपका जो होगा that will be checking of the homework. जो मैंने पिछले दिन क्लास में होमवर्क दिया था उस होमवर्क को मैं क्लास में चेक करवाता हूं। आपको होमवर्क करके आना पड़ता है, उसके बिना गुजारा नहीं। और जब होमवर्क अपने हाथ से करोगे ना बेटा, मैं बता रहा हूं इन चार प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में Telegram चैनल पर कभी जुड़ना, बच्चे रिव्यू लिखकर भेजते हैं, मजा आ जाता है पढ़कर कि सर इन चार सब्जेक्ट में कोई माइकलाल मेरे को रोक नहीं सकता एग्जेम्पशन लाने से। और एग्जेम्पशन क्या, अगर आपने थोड़ा सा भी फॉलो किया है हमें, हमारे रिजल्ट्स देखिए जो कि लेटेस्ट अटेम्प्ट्स के आए हैं, सितंबर इक्कीस का हो गया ये वाला रिजल्ट तो भी आना है इंटर का फरवरी वाला, उससे पिछला रिजल्ट हो गया हमारा जुलाई का हो गया, उससे पिछला आपका सॉरी जुलाई वाला तो सितंबर में आया, उससे पहले जनवरी 2021 में एग्जाम हुए, नवंबर 2020 में हुए। कितने सारे स्टूडेंट्स हमारे 80 प्लस मार्क्स लेकर आते हैं, इवन 90 प्लस तक लेकर आते हैं स्टूडेंट्स मार्क्स। तो वो तभी पॉसिबल है अगर आपकी सब्जेक्ट के ऊपर पकड़ मजबूत है, और पकड़ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट पर होगी जब आप कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ध्यान देंगे। तो मैंने कहा दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट एंड क्वेश्चन। मेरे पढ़ाने के तरीके में कॉन्सेप्ट वन ये सारा काम हो गया, फिर कॉन्सेप्ट नंबर टू आएगा, सेम वे में उसका हेडिंग लिखेंगे, उसके बारे में बताऊंगा, लिखवाऊंगा डिटेल में, उससे संबंधित क्वेश्चन क्लास में, उससे संबंधित क्वेश्चन होमवर्क में।
नेक्स्ट क्लास में आएंगे, पहले पिछली क्लास का होमवर्क चेक होगा, फिर अगले कॉन्सेप्ट पर जाया जाएगा। तो ये स्ट्रेटेजी हम फॉलो करते हैं। और जो मैंने कहा concept that is very important. काफी सारे लोग ऐसे हैं जो कि सिर्फ क्या करते हैं, कहते भैया क्वेश्चन कर लो, क्वेश्चन कर लो। कई ऐसे हैं जो क्वेश्चन कराते ही नहीं, मैंने बताया ना पीडीएफ दिखा देते, कई तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाकर लाते हैं। कुछ नए नए टीचर हैं जो थियरी वाले प्रैक्टिकल में आ रहे हैं, उन्होंने देखा देखी कि चलो यार हमारी अकेडमी में सारे सब्जेक्ट होने चाहिए, सारे सब्जेक्ट करने के चक्कर में उन्होंने प्रैक्टिकल पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, लेकिन मजे वाली बात नहीं है, मजे वाली बात नहीं है। हमें भारत भर में बेस्ट माना जाता है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में। कभी आप यूट्यूब पर marathon के नाम से ओपन करके देखिए, आपको लाखों व्यूज मिलेंगे। क्यूमुलेटिव मेरे ख्याल से 30-40 लाख से ऊपर आज के डेट में व्यूज हैं। जिस दिन हम इंडस्ट्री में आए थे पूरा टीचिंग का हमने रेवोल्यूशनाइज कर दिया है with the way the things are to be handled. Exam day पर बच्चे को जरूरत पड़ती है marathon रिवीजन की। marathon में नंबर वन माना जाता है हमें, क्योंकि पूरे सब्जेक्ट को कंसाइज वे में पढ़ाने का जो मजा है वो सिर्फ मैं दे सकता हूं। एंड जो ये कॉन्सेप्ट वाइज स्टडी है ये आपको एग्जाम के टाइम पर इतनी हेल्प करेगी। मान लीजिए किसी चैप्टर के 20 कॉन्सेप्ट हैं, आपको ये पता है कि इसमें से आपको कॉन्सेप्ट नंबर सात और कॉन्सेप्ट नंबर ग्यारह में ही दिक्कत है। अब अगर आपकी स्टडी कॉन्सेप्ट वाइज ना हुई होती तो आप कुछ नहीं कर सकते थे, लेकिन क्योंकि आपने कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ा तो आपको ये पता है कॉन्सेप्ट सेवन के अंदर कौन कौन से क्वेश्चन क्लास पजल में, कौन कौन से होम पजल में, एंड सिमिलरली कॉन्सेप्ट इलेवन के कौन से क्वेश्चन क्लास और होम पजल के अंदर आपको मिलेंगे। कुल मिलाकर बात यह कि जब हम प्रैक्टिकल सब्जेक्ट पढ़ेंगे ना तो मैं कॉन्सेप्ट को छोड़ सकता हूं, ना ही मैं क्वेश्चन को छोड़ सकता हूं। और जब मैं क्वेश्चन कहता हूं, मैं सिर्फ ये नहीं कहता क्वेश्चन पढ़ना, क्वेश्चन करना, और क्वेश्चन करने का मतलब होता है अपने हाथ से लिखकर करना, अपने हाथ से लिखकर उस क्वेश्चन को करना। जब तक ये काम नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होगा। मैं तो आपसे क्लास में भी लिखवा रहा हूं, होमवर्क में खुद आप करके आ रहे हो। मैं कह रहा हूं टीचर आपसे क्लास में भी नहीं लिखवाएंगे, पीडीएफ दे देंगे, power point presentation, power point presentation बना कर लाएंगे, देख लो। कई टीचर एक्सेल में भी करते हैं, मैंने देखा है। <clears throat> अब यार जब टीचर ही नहीं कर रहा तो बच्चा क्या करेगा? हम तो रोल मॉडल माने जाते हैं ना बच्चों के लिए। बच्चा कहता है टीचर मेरे लिए रोल मॉडल है। अरे भाई जब टीचर ही नहीं करेगा तो काहे का रोल मॉडल? बच्चा कहेगा मेरा रोल मॉडल तो पीडीएफ दिखाता है, मैं भी पीडीएफ में टिक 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 करूंगा, मैं नहीं लिख कर करूंगा, तो भैया कुछ नहीं होने वाला। आंख बंद करके आप हमारी वेबसाइट पर जाकर हमारा ग्रुप वन का cost accounts, ग्रुप टू का एडवांस अकाउंट एफएमए को खरीद लीजिए और उसके बाद आपको किसी प्रकार की दिक्कत आएगी नहीं। ये मेरा Rahul Garg का दावा है आपसे। इसी के साथ लेते हैं अलविदा, बाय बाय।